हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Praveen online classes में। तो दोस्तों CDS 1 2019 का एग्ज़ाम जो है वो इंग्लिश का हो चुका है, तो उसकी आंसर की के बारे में आज यहाँ जो है हम बात करने वाले हैं। ओके, तो फर्स्ट मैं आपको बता देता हूँ कि जो मेरे पास ये सेट है वो क्या है, सेट डी है। तो हो सकता है कि आपके जो क्वेश्चन है वो आगे पीछे हों, ठीक है। तो सबसे पहले इस वीडियो के अंदर जो अपने फर्स्ट टेन क्वेश्चन है एंटोनियम सिनोनियम से रिलेटेड, मतलब आपको पूरे के पूरे दस क्वेश्चन जो है इस वीडियो में मैं आपको करवाऊंगा, जिसके अंदर मैं सिर्फ पहले दस क्वेश्चन इंग्लिश के करवाने वाला हूं, जिसमें मेरा जो ये आंसर है वो एकदम हंड्रेड और हंड्रेड परसेंट जो है वो क-, बिल्कुल करेक्ट है। ओके फ्रेंड्स, तो मैं फर्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं यहाँ बात करूँ तो जो फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास है वो क्या है, एंटोनियम्स का पार्ट है। यहाँ देखो साफ-साफ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, एंटोनियम्स, ठीक है। तो ईच ऑफ द फॉलोइंग आपको क्या करना था, अपोजिट मीनिंग बताना था। फर्स्ट जो आपके पास आता है इसके अंदर फेनेटिकल, फेनेटिकल का जो अपोजिट जो मीनिंग होता है वो आपका होता है मॉडरेट, ठीक है ना। तो बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, तो सी इसका जो है करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, वैसे मैं डिटेल के अंदर अलग से वीडियो अपलोड जो है अपलोड कर दूंगा, वो कल जो है आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है, जिसके अंदर मैं कंप्लीट डिटेल जो है डिटेल के साथ आपको जो है आंसर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो यहाँ से एक बार जो है आप अपना आंसर मैच कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन की अगर बात करें तो सेकंड क्वेश्चन अपने पास आता है, ये कहता है कि religious fundamentalist often consider the following other religion of, ये क्या है, हेयरस्टिक। तो हेयरस्टिक जो इसका जो अपोजिट मीनिंग है वो क्या होता है अपने पास, सेकंड क्या, बिलीवर, ठीक है ना। तो ये बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। Option question number three, question number three के अंदर जो अंडरलाइन किया गया था वो क्या था, इनर्ट। इनर्ट का जो अपोजिट मीनिंग जो होता है अपने पास वो क्या होता है, लिवली, ठीक है ना। तो लाइवली जो इसका जो है वो अपोजिट वर्ड होता है। Next option number, uh, question number fourth की अगर मैं बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर फोर्थ के अंदर थोड़ा सा मेरे को जो है वो क्या है डाउट है, बाकी जो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ इसका जो, उम, I think मुझे जो करेक्ट आंसर लगता है वो क्या है इसका डी है। बाकी आप अपनी राय दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की, the teacher was is a very profound found, क्या प्रोफाउंड मैन, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आपके पास आंसर रहता है वो रहता है सुपरफिशियल, तो D is a correct answer. Next question number six, his hand written is readable. तो रीडेबल का जो अपोजिट मीनिंग की अगर बात करें तो अपोजिट मीनिंग का जो है वो क्या है इसका, इलिजिबल, इलिजिबल, ठीक है ना।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की, तो ये कहता है the Mohan is the steadfast friend friend, ठीक है। तो इसका जो नेक्स्ट आपका इसका जो ऑप्शन रहता है वो रहता है डी अनरिएबल, ठीक है। Next question number eighth, question number eighth में जो आपका ऑप्शन रहेगा वो इसका जो अपोजिट रहेगा इस मीनिंग का वो रहेगा आपका ए रहेगा claim. Okay, next ninth question के अपोजिट की अगर बात करें, the thief has very vital, vital का जो अपोजिट रहता है वो क्या रहता है इसके अंदर, तो इसका जो रहेगा वो बी रहेगा essential. Okay, next his lecture are often wordy and the pointless, ठीक है। नेक्स्ट इसका जो मीनिंग है अपोजिट वो क्या है, कॉन्वाइस। ओके फ्रेंड्स, तो इस वीडियो के अंदर फर्स्ट टेन क्वेश्चन के बारे में ही बात करें जो अपने क्या थे, सिनोनिम्स थे। बाकी के जो आपकी क्वेश्चन रहते हैं वो सारे के सारे मैं नेक्स्ट एक वीडियो के अंदर ही अपलोड कर दूंगा। सारे जितने भी है पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन करके या तीस तीस क्वेश्चन करके आगे के जो पार्ट है इंग्लिश के वो सारे के सारे जो है मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे। ओके, तो अगर आपको कोई क्वेश्चन में डाउट रहता है तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। तो बाकी जो है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि अगर जो मैं जो इसका सेकंड पार्ट अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन जो है आपको मिल जाए। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।